चुलाई पैच्च नोट्स प्रिविव बैटलक्राउंस मोबाईल इंडिया खिलने वाले सभी खिलाडियों को शुपकाम नाए M249 LMG एरडॉप से हटा दी गई है और अब फिल्डॉप में मिलेगी काराकिन मैप के अलावा M249 बाकी हर बज़े हुए क्लासिप मैप्स में मिलेगी अब हम देखेंगे एक नया वेपन जो है MG3 सप्लाई क्रेट में ये जगा लेता है M249 की और ध्यान रखियेगा ये सिर्फ सप्लाई क्रेट में ही मिलेगा MG3B एक लाइट मशिन गन है इसकी एक खुबी है कि इसकी फायर पावर निरंतर है ये 7.62 आमर का इस्तमाल करती है और 45 बुलेट्स इसके मैक्सिन में रह सकती है उसकी फायर पावर तेज और निरंतर है हालाकि रिलोड करने में थोड़ा अधिक समय लगता है MG3 6S scope तक ले सकता है ये भी ध्यान रखिये कि किसी अन्य attachments का उपयोग नहीं किया जा सकता है और इस फेपन के लिए कोई single shot mode नहीं होगा आप MG3 mode के लिए 660 या 990 RPM mode के बीच में चूज कर सकते है इसमें एक bypore भी होता है जो आपके late ने पर अपने आप deploy हो जाएगा स्थीर सामे सुधार करने के लिए एक अच्छा tip आप late सकते है आप healing consumables को fake सकते है healing consumables को trajectory slot में जोड़ा गया है उन्हें fakeने के लिए आप एक healing consumables को चुन सकते है और throw button पर tap करे प्लेयर्स को ध्यान रखना चाहिए कि जब गलत तरीके से fake जाए तो उचल सकता है तो कृपया इस feature का उपयोग करते समय ध्यान दे टीम के सदस्द से दूर से पूछना संभव है कि वो आपको healing consumables fake है रैंकिंग सीजन अपडेट हो गया है और इस सीजन में अलग होगा इसमें एक tier add किया गया है जो ace और conqueror के बीच में होगा और अब tier के icons level up के effects भी update हो जाएंगे रैंकिंग सीजन में एक challenge point system भी add हो जाएगा आप challenge point कमा सकते है इसको कमाने के लिए आप अपने साथियों के साथ एक full game complete करे गेम को बीच में ना चुरे और अपने साथियों को attack ना करे चाहे आप battle से जल्दी क्यों ना eliminate हो जाए अगर आप challenge point एक level तक पार कर जाते है तो आप deducted ranking points को कम कर सकते है season series वाले rewards उनको दिये जाएंगे जिन्होंने उसी season में एक उपर वाला tier हासिल किया है इस theme mode में Erangle के six high tech स्थान होंगे Transit Center, Georgia Pole, Tech Center, Sosnow का Security Center, Logistic Agency और Energy Center काफी सारे दिल्चस्प updates होंगी इस mode में अगर आप उच्छुक है तो आए इन updates को जानते है इस mission ignition mode में जब आप parachute से land कर रहे होंगे तो शेरों के नाम 3D में देखे जा सकते है और आप map पे mark किये गए point पर automatically drop कर सकते है Hyper Lines एक AC high tech हवा में उड़ती हुई line है जिससे आप एक जगा से दूसरे जगा पे जा सकते है ये line कुछ निर्दारिद समय पर ही चलती है और इनके roots भी तैह है आप mini map पे mark station से train ले सकते है और जल्द ही आप दूसरे station पहुच सकते है semi truck स्वयर driving वाहन है जो निर्दारिद मार्क पर चलते है और supply से भरे होते है अगर आपको अच्छी loot चाहिए तो इन trucks पर आक्रमन करे अगर आप इने नस्ट करने में सफल हुए तो आपको supply boxes का reward मिलेगा जहां से भी देखे ये एक भविश्य की चीज लगती है दजी 38 gravity free motorcycle जमीन के उपर मंदराता है और इस पर दो लोग बैच सकते है क्योंकि ये दोनों जमीन और पानी पर चलती है आप पूरा map घुम सकते है जब players air conveyor पर बैठेंगे तब वो हवा में होंगे इस air conveyor पर दो लोग बैच सकते है A.S.M. Abakan सबसे नई assault rifle है जो mission ignition mode में डाली गई है ये 5.56 ammo यूज करती है और 30 कोलिया एक reload में fire करती है इसमें firing के तीन modes है fully automatic, burst mode और semi automatic mode और इसमें scope, canted sights, magazines ये सब attach हो सकती है A.S.M. Abakan को use करिये और हमें comments में बताईए कि कैसी लगी मीनी map में आप puppy icon को follow करेंगे तो आपको एक special petrol dog मिलेगा इस petrol dog के साथ आप दुरलब और उच आइटम्स को locate कर सकते है tactical marking device के साथ आप खुद भी चेक कर सकते है कि आपका साथी किस दिशा में fire कर रहा है दुश्मन की जगा कहा है और सड़क की जानकारी भी मीनी map पे मिल जाएगी और ये आपको आसपास के grenade की सूचना दिलवाएगी इस high tech शहर में आप riot shield से अपने आपको bullet से सुरक्षित कर सकते है इसकी बनावट काफी बड़ी और मजबूत है आपत कालेन में इसे इस्तमाल करना ना भूले एक बार आप इसे set कर देंगे फिर इसे हिला नहीं सकते तो जरूरी है कि आप एक बढ़िया जगा देखके अपनी shield का इस्तमाल करे और बटन दबाके उसे set कर दे आपके game को और personalize करने के लिए हमने और settings लगा दी है हर एक बंदू की sensitivity आप अलग से set कर सकते है और अपने gun की settings को copy करके online ही store कर सकते है कुछ low specification वाली devices पर smooth से भी नीचे एक graphic को option डाल दिया गया है हमने 90 fps कुछ नई devices के लिए भी डाल दिया है आप अब gyroscope की sensitivity का परिवर्तन कर सकते है जब gyroscope activate होगा और आप firing कर रहे होंगे तब tilt camera की sensitivity भी बदली जा सकती है हमने एक और setting डाली है जिसे gyroscope का उपर और नीचे वाला effect उल्टा हो जाएगा कुछ चीजों को आप discard करने के बाद भी pick up हो रही है फिकर ना करिए इस update में ये मुद्दा भी स्पस्ट हो गया है settings में जाकर do not pick up dropped scopes पर click करिए बेफिकर हो जाईए अब आपके discard किये चीजे अपने आप pick नहीं होगे और हाँ एक और चीज एडवांस पिकप option इसे आप अपने हातियार का favorite attachment set कर सकते है ये set करने के बाद आपकी favorite attachment बाकी सब को replace कर देगी आप setting को इस समय adjust भी कर सकते है third person camera में देखने का option default रूप से 80% होता है और इसे 90 तक बढ़ाया जा सकता है ये relatively wide camera वाले devices पर दिखाई नहीं देता विभिन्न EPS पर तेजी से launch का संतूलन में सुधार किया गया है ताकि burst speed में कोई अंतर ना हो हम बैठने के लिए तरक की गिंती करते है और साथ ही बैठने की प्रतीक्रिया समय में सुधार करते है आप विभिन्न मूवमेंस को भी आजमा सकते है healing consumables का उपयोग करते समय आटो पिक अप रोक दिया जाता है यदि वर्तमान हतियार उपयोग के दोरान कोला बारुत से बाहर हो जाता है तो automatically अगले उपलब्ध हतियार में बदल दिया जाता है बिना कोई ammunition वाली flare guns automatically नहीं उठाई जाएंगी remaining mag देखने के लिए अब अलग-अलग रंग है यदि ये 25 प्रतीशत या उससे कम है तो ये पीला हो जाता है और ये लाल हो जाता है यदि ये 10 प्रतीशत से नीचे चला जाता है अब आप अपने साथियों के लिए जुडाव की स्तीथी देख सकते है जब उन्हें शूट किया जा रहा हो तो आप इन्हें उनके व्यक्तिकत स्टेटस बार में देख सकते है इरैंगल और मिरामार में कुछ इमारतों में कास के खिड़किया जोड़ी गई है रॉयल पास के लिए अपडेट साइकल को दो महने से एक महने तक बदल दिया गया है नए पीके को जुड़ाने के वज़े से एक सामान अक्टिविटी पॉइंट्स वाली क्लैंस अब एक दूसरे के साथ कंपिट कर सकती है गैलरी फंक्शन को अब बन कर दिया गया है इसके अलावा अब आप अपनी जीत के बाद एक ब्रॉण स्टैचू जोड़ सकते है इनपीसी मीनी टीवी रे जोड़ दिया गया है रे आपको लॉबी में संदेश अलर्ट और गूसनाओं के बारे में सूचित करता है और आपको इसे आसानी से नेविगेट करने में मदद करता है ये एक प्यारा इमोटी कॉन के रूप में एक अतिरिक्त बोनस की तरह जो आपको लॉबी के माध्यम से अपने रास्ता नेविगेट करने में मदद करता है ऐसा तब दिखाई जाता है जब आप गेम शुरू करते है और आपको विबिनना अफडेट्स के बारे में सूचित करते है ये आपके साथ प्रैंग भी कर सकता है और हसी के अच्छे समझ के लिए जाना जाता है मुझे आशा है कि आप सभी को रे के साथ बहुत मजाएगा ये आज के अध्यतन प्रिविव का अंत है अब चिकन डिनर का समय आ गया है